J D S kitchen channel में आप सभी स्नेहीजनों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिवादन करता हूं। देवियों और सज्जनों, आज हम राजस्थान की मशहूर पौष्टिक और स्वादिष्ट तड़के वाली Panchmel dal या Panchratna dal बनाएंगे। मगर इस तड़के वाली दाल में हम तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे और कम से कम मसालों में बनाएंगे। इस Rajasthani Panchmel dal में होता है पांच दालों का मिश्रण। दो टेबलस्पून तूर की दाल, दो टेबलस्पून मसूर की दाल, उसके बाद दो टेबलस्पून चना दाल और ये है दो टेबलस्पून छिलके वाली मूंग की दाल और आखिर में दो टेबलस्पून उड़द की दाल। मोर कलर मोर हेल्थ। अब इन सभी कलरफुल दालों को पानी डालकर अच्छी तरह से धो लेंगे, साफ कर लेंगे और दो तीन घंटे के लिए भिगो कर रखेंगे। और दो तीन घंटे के बाद इन सभी दालों को हम प्रेशर कुक कर लेंगे। इस Panchmel dal को ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए हम पचास ग्राम सोया वड़ी को दो घंटा हल्दी और नमक डालकर पानी में भिगो लेंगे और दो तीन घंटे के बाद सोया वड़ी को प्रेशर कुक कर लेंगे। आप चाहो तो सोया वड़ी को अवॉइड कर सकते हो। प्रेशर कुक करने के बाद इस सोया वड़ी के छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे टेक्सचर के लिए। स्मोकी फ्लेवर देने के लिए ये है एक प्याज और दो टमाटर जिसको हमने भून लिया है। अब गैस को ऑन करेंगे और एक पैन में डालेंगे ये पांच कलरफुल और हेल्दी दालों का मिश्रण जिसको हमने प्रेशर कुक कर लिया है। डेढ़ कप पानी डालेंगे। हमारी दाल उबलने लगी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को डालकर मिला लेंगे। दोस्तों, ये दाल चार लोगों के लिए है। स्वादानुसार खड़ा नमक डालेंगे, सॉल्ट टू टेस्ट। आधा टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर डालकर मिला लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे सोया वड़ी जिसके हमने छोटे छोटे पीसेस कर लिए थे, उसे डालकर फिर से मिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे दो टमाटर और एक प्याज जिसको हमने भून कर रखा था, उसे डालेंगे और मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। थोड़ी सी मूंगफली डालेंगे टेक्सचर के लिए। दोस्तों, इस Rajasthani Panchmel dal को अपने तरीके से बनाने की कोशिश की है। इस दाल को ज़्यादा हेल्दी बनाने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। कवर करेंगे और दाल को गलाएंगे।
थोड़ी सी इमली और थोड़ा सा गुड़ डालेंगे और मिला लेंगे। अगर आपको पतली दाल पसंद है तो थोड़ा पानी ऐड करें। चख लेंगे, नमक चेक करेंगे, न ज़्यादा है ना कम। आखिर में फ्लेवर के लिए डालेंगे आधा टीस्पून गरम मसाला। गरम मसाले को डालकर मिक्स कर लेंगे, मिला लेंगे। हमारी दाल तैयार है। उसे गैस पर से उतारकर तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए हमें चाहिए दो टेबलस्पून देसी घी, क्योंकि दालों के साथ जो प्रोटीन से भरपूर होती है, देसी घी का खाना सेहत के लिए अच्छा माना जाता है। एक टीस्पून जीरा डालेंगे और डालेंगे थोड़ी सी सरसों। जीरा और सरसों चटकने लगी है। एक इंच जिंजर को काट कर डालेंगे। अदरक डालने से दालों का पाचन अच्छी तरह से होता है। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा टीस्पून हींग, थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे और डालेंगे आठ दस करी पत्ते। एक हरी मिर्च को काट कर डालेंगे और आखिर में डालेंगे दो टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, जो ज़्यादा स्पाइसी नहीं होता। और गैस को बंद करेंगे, वरना हमारी लाल मिर्च का पाउडर जल जाएगा। हमारा तड़का तैयार है। अब एक प्लेट में हम गर्मा गर्म Panchmel dal डालेंगे और उसके ऊपर डालेंगे ये तड़का। हरा धनिया डालेंगे। कलर देखिए, लाल, पीला और हरा। थोड़ी सी फ्रेश क्रीम डालेंगे और आखिर में फ्राइड ऑनियन और हरी मिर्च से सजाकर गर्मा गर्म रोटी या बाटी के साथ सर्व करेंगे। देवियों और सज्जनों, आप इस कलरफुल, हेल्दी, फ्लेवरफुल और डिलीशियस Panchmel dal को ज़रूर ट्राई करें और आपके अनुभव हमारे साथ शेयर करें। आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे, तंदुरुस्त रहे। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे कुछ ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक मुझे आज्ञा दे। धन्यवाद। नमस्कार।